चारों तरफ़ हरियाली कलकल करता नदिया का पानी और सर्दियों का धूप में चिकन को रोस्ट करके मसाला फ्राई करके खाने से तो बहुत ही अच्छा लगेगा गाइस। तो इसीलिए हम लोग चले आए हैं एक जंगल की तरफ़। इस तरफ़ नदिया भी है और धूप भी है और देखिए चारों तरफ़ हरियाली भी। आज हम बनाएँगे चिकन को रोस्ट करके मसाला फ्राई। तो वीडियो में बने रहिए। मैं हूँ गीता लकड़ा, Dooars Adivasi voj में सभी को जोहार। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने पत्थर का चूल्हा बना लिए हैं। अभी हम इसमें आग जलाएँगे और इसी आग में हम चिकन को अच्छे से रोस्ट करेंगे और मसाला भी लेके आए हैं, उसको मैं अभी निकाल देती हूँ। और ये देखिए चिकन चिकन का लेग, इसको हम अभी अच्छे से आग में रोस्ट करेंगे। गाइज मेरा वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक शेयर कमेंट करना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना गाइस। और ये देखिए कितना अच्छा जल रहा है और चिकन रोस्ट हो भी चुका है। अभी हम इसको निकाल देंगे और इसको अच्छे से धोएंगे। अभी चिकन को पीच पीच करके बड़ा बड़ा साइज में काट लेंगे। फाइनली काट लिए हैं सभी चिकन को। और इस तरफ हमारा टमाटर और धनिया को भी हम धो लेंगे। धो के इसको अच्छे से कटिंग कर लेंगे। ये रहा प्याज का साग और इसको भी हम अच्छे से धो के कट कर लेंगे। बड़ा बड़ा साइज में काटेंगे। फाइनली मैंने काट लिया है और इस तरफ चूल्हा भी जल चुका है। अभी मैं इसको कढ़ाई को गरम कर लूँगी सबसे पहले। और इधर मसाला भी रेडी हो चुका है। कढ़ाई में मैंने दे दिया है सरसों का तेल। तेल डाल के अभी मैं चिकन को डाल दूंगी। आग में झोलने के बाद अभी हम इस मीट को ऑयल में सरसों का तेल में अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि मैं बना रही हूँ आदिवासी स्टाइल में Rosted Chicken masala fry. तो गाइस ये देखिए इसमें हम लोगों ने डाल दिया है प्याज और डाल दिया है हरी मिर्ची। इसको डाल के अभी हम इसको अच्छे से भून लेंगे और एक एक करके सब मसाला डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक भी मैंने डाल दिया है। अभी डालेंगे प्याज का साग और डालेंगे कटा हुआ टमाटर और हम इसको अच्छे से भूनेंगे। लॉन्ग टाइम तक हम लोग इसको अच्छे से भूनेंगे क्योंकि चिकन का पीस बड़ा बड़ा है। मसाला के लिए अभी हम कूटेंगे अदरक और लहसुन को अच्छे से एक पत्थर की मदद से कूट लेंगे और अच्छे से कूट के इसको हम डालेंगे मीट में। तो अभी इसको हम डाल दिए हैं। डाल के हम इसको एक मिनट तक अच्छे से चलाएंगे, भूनेंगे। और गाइस ये देखिए मैंने ऊपर से डाल दिया है तेज पत्ता और दो सूखा मिर्ची और डाल दिया है हल्दी और जीरा और धनिया का पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल के अभी हम इसको अच्छे से भूनेंगे। जब तक मसाला का स्मेल नहीं जाता है तब तक हम इसको भूनेंगे अच्छे से। और गाइस देखिए बाहर का व्यू बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव था गाइस, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। गाइस मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, मतलब बाहर खाना बना के खाने वाला <laughs> जो वीडियो है ना, मैं तो इस टाइम इस बार फर्स्ट टाइम दे रही हूँ वीडियो। अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो ज़रूर मुझे कमेंट में बताना। दोस्तों देखिए कितना अच्छा से आग जल रहा है, इतना मस्त आग जल रहा था ना गाइस, क्या ही बताऊँ। और मैं थोड़ा सा इधर झोल को टेस्ट कर लूँगी, मसाला वगैरह ठीक ठाक है कि नहीं। तो सब कुछ ठीक ही था, सिर्फ थोड़ा सा नमक कम था तो मैंने नमक भी डाल दिया है और ऊपर से डाल दिया है कटा हुआ हरी हरी धनिया को। धनिया को डाल के अभी मैं इसको अच्छे से चला लूँगी। अभी मैं इसमें डालूंगी गरम मसाला। थोड़ा सा गरम मसाला मैंने डाल दिया है और ऊपर से डाल दिया है हरा हरा धनिया। धनिया को डाल के मैंने पूरा पानी इस पे जो झोल था ना, झोल को मैंने सुखो लिया है और ये रेडी हो गया मेरा Rosted Chicken masala fry. तो गाइस ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था और देखिए इसका कलर जस्ट वाओ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, नदिया किनारे Rosted Chicken masala fry का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताना। और मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे, रेसिपी अच्छा लगे तो ज़रूर घर में बना के खाना और कमेंट में बताना कैसा बना था। तो गाइस फाइनली मैं अभी इसको चबाऊंगी, चबा चबा के दबा के खाऊंगी और ये खाने में मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। ओ my God, मुझे तो एडिट करते वक्त भी मुंह में पानी आ रहा है। तो फिर से आप लोगों के साथ मुलाकात होगी Dooars Adivasi voj का नया एक वीडियो में। तब तक के लिए टाटा।